हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Saroj Chahar, Mittal girls college, Sardarshahar. आज का मेरा टॉपिक है एस्केरस का digestive system. एस्केरस निमेटोडा का सदस्य है, कॉमन नेम है गोलकृमि और यह मनुष्य के आंत्र में परजीवी के रूप में पाया जाता है। बहुत ही सिंपल सा इसका डायग्राम है और बहुत इजी इसका डिस्क्रिप्शन है। तो आज मैं पढ़ाऊंगी आप लोगों को एस्केरिस का digestive system. हम यहाँ से शुरू करते हैं। एस्केरिस मनुष्य की आंत्र का परजीवी है, यानी क्या कहेंगे इसको? एंटरिक पैरासाइट। एंटरिक पैरासाइट आंतरीय परजीवी। digestive system, ये एक ओवरऑल डायग्राम है। इसमें आप देख रहे हैं एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट है। कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल मतलब कहाँ से शुरू होती है? माउथ से शुरू होती है और एनस में एंड होती है। कंप्लीट है, सिंपल है, लंबी है, नलिकाकार है। तो यहाँ ये सिंपल, लंबी और नलिकाकार संरचना है। चार भागों में बटी हुई है। आगे का भाग माउथ, उसके बाद में माउथ ओपन होता है फेरिंग्स में, फेरिंग्स ओपन होती है इंटेस्टाइन में जो इसका सबसे लंबा भाग है, और इंटेस्टाइन ओपन होती है रेक्टम में और रेक्टम एनस के द्वारा ओपन होता है। ठीक है, अब हम लेते हैं इसके अंदर सबसे पहले एक एक का डिस्क्रिप्शन करेंगे। सबसे पहले हम लेंगे माउथ। माउथ का यहाँ आप डायग्राम देख रहे हो। माउथ कहाँ प्रेजेंट होता है? एंटीरियर एंड पर। मेल और फीमेल दोनों में एंटीरियर एंड पर प्रेजेंट होता है। ट्रायंगुलर शेप का होता है और माउथ जो है इसमें तीन ओष्ठ यानी तीन लिप्स के द्वारा सपोर्टेड होता है। एक है मिड डॉर्सल लिप और दो कहाँ है? Ventrolateral lip. जो लिप्स हैं इसमें मांसल संरचना है और ये क्यूटिकल के द्वारा आस्तरित है। मिड डॉर्सल जो लिप है इसमें बाहर की तरफ, और यहाँ वेंट्रोलेटरल में भी आप देख रहे हो बाहर की तरफ सेंसरी पेपिला होते हैं। मिड डॉर्सल में ये जो सेंसरी पेपिला है ये है डबल पेपिला, डबल पेपिला, ये डबल पेपिला एक राइट साइड में एक लेफ्ट साइड में। इसी तरह से वेंट्रोलेटरल में भी एक जोड़ी डबल पेपिला है, एक इसमें और एक इसमें। ठीक है, इसके अलावा इसमें आगे की तरफ यहाँ पर एक एम्फिड पेपिला है दोनों में, और एक जो रेड कलर का स्पॉट दिखा रखा है वो है सिंपल पेपिला। तो ये सेंसरी ऑर्गन्स हैं। मिड डॉर्सल में दो जोड़ी क्या है? डबल पेपिला, जबकि वेंट्रोलेटरल में एक एक जोड़ी डबल पेपिला, एक सिंपल पेपिला और एक एम्फिड पेपिला। इनमें से एम्फिड पेपिला कीमोरिसेप्टर होता है, यानी रसायन की जांच करता है। बाकी सभी पेपिला जो है वो टैंगो रिसेप्टर है, स्पर्शग्राही हैं।
अंदर की तरफ जो पार्ट है, ये तो हो गया बाहर की तरफ, यहाँ सेंसरी पेपिला का पाया जाना। अंदर की तरफ ये डेंटाइन स्ट्रक्चर है, अंदर की तरफ डेंटाइन स्ट्रक्चर है। तो ये है माउथ का संरचना। ये डायग्राम अगर हम याद कर लें तो हम इसका डिस्क्रिप्शन आराम से कर सकते हैं। It is surrounded by three lips, one dorsal lip and two ventrolateral lip, जिसमें सेंसरी पेपिलिया है बाहर की तरफ, अंदर की तरफ डेंटाइन स्ट्रक्चर है। एम्फिड पेपिला के अलावा बाकी सभी टैंगो रिसेप्टर्स हैं। एम्फिड पेपिला कीमो रिसेप्टर है। ये यहाँ इसका डिस्क्रिप्शन है। मध्य पृष्ठीय ओष्ठ दीर्घवृत्ताकार संरचना का है, पार्श्व अधरीय ओष्ठ अंडाकार संरचना का है। प्रत्येक ओष्ठ में एक द्विशाखित मांसल कॉर्ड है जो बाहर की तरफ क्यूटिकल से ढका हुआ है। प्रत्येक ओष्ठ के भीतरी किनारे पर महीन दंतुर हैं और बाहर के किनारे पर सेंसरी पेपिला है। मिड डॉर्सल लिप पर राइट एंड लेफ्ट दो डॉर्सल पेपिला है, जबकि वेंट्रोलेटरल लिप पे एक डॉर्सल, एक सिंपल और एक एम्फिड पेपिला है। एम्फिड पेपिला कीमोरिसेप्टर है, जबकि डबल पेपिला और सिंगल पेपिला टेंगो रिसेप्टर है। तो ये डिस्क्रिप्शन जो है ये आप इस डायग्राम से इसको याद रख सकते हैं। अब माउथ किस में ओपन होगा? फेरिंग्स में। फेरिंग्स का ये टीएस है, फेरिंग्स का ये डायग्राम आपको याद होगा तो हम फेरिंग्स का डिस्क्रिप्शन करेंगे। यहाँ पर देखो आप, फेरिंग्स की जो गुहा है, ये गुहा है, ये ट्राई रेडिएंट ल्यूमन है, त्रिअरीय, त्रिअरीय गुहा है और ये क्यूटिकल के द्वारा सराउंडेड है। और इसके जो तीन कोने हैं, एक दो तीन कोने, इन तीन कोनों पर ये संयोजी ऊतक तंतुओं के द्वारा अपनी जो एपिडर्मिस है उससे जुड़ी हुई है। तो ये क्या है, मार्जिनल फाइबर के द्वारा तीन कोनों से जो है ये ल्यूमन वाला भाग तीन कोनों से जो है ये एपिडर्मिस से अटैच्ड है, जिसके कारण ही इसकी संरचना जो है वो त्रिअरीय गुहा हो जाती है। भित्ति इसकी मोटी है, ये आप देख रहे हो, ये इतनी मोटी इसकी भित्ति है। तो भित्ति मोटी होने के कारण अंदर की जो गुहा है ये संकरी है। इस भित्ति में कौन-कौन सी चीज़ें प्रेजेंट हैं? इस भित्ति में मसल्स हैं और ग्लैंड्स हैं। ये मसल्स हैं रेडियल, ये रेडियल मसल्स हैं। अरीय पेशियाँ, अरीय पेशियाँ कॉन्ट्रैक्ट होंगी तो ये ल्यूमन वाला जो भाग है ये इनलार्ज हो जाएगा, यानी गुहा बढ़ेगी। और अरीय पेशियों के कॉन्ट्रैक्ट के कारण तो गुहा बढ़ती है, लेकिन ये मार्जिनल फाइबर और क्यूटिकल है, इसके कारण इसकी संरचना बनी रहती है। तो ये रेडियल मसल्स हैं जो इसकी भित्ति में है। इसके अलावा फेरेंजियल ग्लैंड्स हैं, तीन फेरेंजियल ग्लैंड्स। एक फेरेंजियल ग्लैंड होती है इसके डॉर्सल साइड में और दो फेरेंजियल ग्लैंड होती हैं इसके लेट्रोवेंट्रल साइड में। ये जो फेरेंजियल ग्लैंड्स हैं ये सिक्रीट करेंगी पाचक रस, पाचन रस एंड डाइजेस्टिव जूस, जिसके अंदर तीनों प्रकार के एंजाइम होंगे, अमाइलेस, लाइपेस और ट्रिपेस, ट्राइपेस, जिसका काम क्या है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और फैट का पाचन। तो इस प्रकार से जो फैरिंक्स है ये छोटी संरचना है, लेकिन इसकी जो भित्ति है ये मोटी है और इसका जो ल्यूमन है यानी गुहा है ये त्रिअरीय गुहा है और सक्रिय है। और इसकी बाउंड्री में हमें क्या बताना है? रेडियल मसल्स हैं, रेडियल मसल्स हैं और फेरेंजियल ग्लैंड्स हैं, ठीक है। और ये मार्जिनल, तीन जगह से मार्जिनल फाइबर के द्वारा अपनी एपिडर्मिस वॉल से जुड़ी हुई है। तो ये हो गया फैरिंक्स के बारे में। अब आप डिस्क्रिप्शन देख लें इसका। पतली और छोटी नलिका है, दीवार इसकी मोटी है क्योंकि दीवार में अरीय पेशियां हैं। बहु भित्ति इसकी बहुकेंद्रीय उपकला से आश्रित। हमने पढ़ा है कि इसमें एस्कैरिस के अंदर जो उपकला है यानी एपिडर्मिस है, उसके अंदर क्या है, न्यूक्लियस दिखाई देते हैं, क्योंकि जो सेल्स हैं उसमें मार्जिन नहीं होता है। तो इसकी भित्ति बहुकेंद्रीय उपकला से आश्रित है। अंदर की तरफ क्यूटिकल है, गुहा त्रिअरीय है, भित्ति में तीन फेरेंजियल ग्लैंड्स हैं, एक डॉर्सल साइड में, दो वेंट्रल लेटरल साइड में। ग्रसनी गुहा के तीन कोने से ये संयोजी ऊतक यानी मार्जिनल फाइबर जो है इनके द्वारा ये बाहर की जो बाउंड्री है उससे जुड़ी हुई है, जिसके कारण इसकी संरचना त्रिअरीय दिखाई देती है या होती है। रेडियल मसल के संकुचन से गुहा फैलती है, जबकि क्यूटिकल और कनेक्टिव टिश्यू फाइबर से वो अपनी सामान्य स्थिति में बनी रहती है। फैरिंक्स फिर ओपन होती है इंटेस्टाइन में। इंटेस्टाइन एलिमेंट्री कैनाल का सबसे लंबा भाग है। इंटेस्टाइन की भित्ति मोटी नहीं है, पतली है। भित्ति पतली होने के कारण अंदर वाला जो भाग है यानी गुहा वाला भाग है वो फैरिंक्स की तुलना में बड़ा है। जैसा कि आप यहाँ डायग्राम में देख रहे हो, ये बाहर की तरफ क्यूटिकल है। क्यूटिकल के जस्ट नीचे इंटेस्टाइनल सेल्स का एक स्तंभीय, एक कॉलमिनर सेल्स की लेयर है केवल, और कॉलमिनर सेल्स जो है वो अंदर की तरफ क्या है, सीलिया है, और ये ल्यूमन वाला भाग है। तो गुहा इसकी चौड़ी है, भित्ति इसकी पतली है, क्योंकि इसके अंदर ना तो रेडियल मसल्स होती हैं ना ही किसी प्रकार की कोई ग्लैंड्स होती हैं। अंदर की बाउंड्री जो है वो ब्रश बॉर्डर के जैसी दिखाई देती है इन सीलिया के कारण। तो ये किससे बनी हुई है इसकी भित्ति? इसकी भित्ति यहाँ हम लेते हैं, इसकी भित्ति जो है ये स्तंभाकार कोशिकाओं से बनी है, स्तंभाकार कोशिकाओं से बनी है और अंदर की तरफ इसके ब्रश बॉर्डर है ल्यूमन की साइड में, बाहर की तरफ इसके क्यूटिकल है। केंद्रक जो है ये बाहर की तरफ एक साइड में अरेंज है और इसकी भित्ति में जो है किसी प्रकार की कोई ग्रंथि या किसी प्रकार की कोई मसल्स नहीं पाई जाती हैं।
एलिमेंट्री कैनाल का सबसे लंबा भाग है। यहाँ इसकी थ्योरी देख लें। ये लंबी है, नलिकाकार है, लगभग संपूर्ण देह में फैली हुई है, भित्ति पतली है, गुहा चौड़ी है। भित्ति में पेशी स्तर व ग्रंथियों का अभाव है, इकहरी स्तंभाकार कोशिकाएं हैं, बाहर की तरफ क्यूटिकल है और भीतर की तरफ सीलिया है। सीलिया के कारण अंदर का जो अवशोषण वाला एरिया है वो बढ़ जाता है। केंद्रक भीतर भीतर की तरफ स्थित है। इसके बाद इसका लास्ट पार्ट आता है रेक्टम। रेक्टम छोटा हिस्सा है, सकरा भाग है। इसकी भित्ति भी इकहरे स्तंभाकार कोशिकाओं की बनी है, जिस तरह से कि हमने इससे पहले पढ़ा, ठीक है। भीतर की तरफ इसके क्यूटिकल का अस्तर है, इसमें डायलेटरी मसल्स हैं, यानी प्रसारी पेशियां हैं। प्रसारी पेशियां हैं और कुछ अरीय पेशीय तंतु भी हैं जिनकी सहायता से ये इसकी दीवार को देह भित्ति से जोड़ती हैं, ये रेडियल मसल फाइबर्स। मादा में मलाशय गुदा द्वार द्वारा बाहर खुलता है, जबकि नर में जो मलाशय है, नर में हमने मेल और फीमेल का डिफरेंस पढ़ा था, तब हमने क्या बताया था कि नर के अंदर जो है पीछे का पार्ट ऐसे सी के आकार का होता है, इसमें एनस बाहर नहीं हो रहा है, इसमें यहाँ पर क्लोइकल अपर्चर है, तो इस क्लोइकल अपर्चर से पहले यहाँ एनस ओपन होगा। जबकि मादा के अंदर हमने क्या पढ़ा था, पोस्टीरियर पार्ट भी स्ट्रेट होता है, पॉइंटेड होता है, और पोस्टीरियर पार्ट से थोड़ा पहले वेंट्रल साइड में जो है ये एनस है, यानी मादा के अंदर मलाशय गुदा द्वार द्वारा बाहर खुल रहा है, जबकि नर के अंदर मलाशय अवस्कर में खुलता है, जो अवस्कर छिद्र के द्वारा बाहर खुलेगा। तो ये हो गया इसका एलिमेंट्री कैनाल का डिस्क्रिप्शन। अब हम लेते हैं food feeding and digestion. Food इसका किस प्रकार का है, क्योंकि ये हमारे शरीर में, हमारे आंत्र में पाया जाता है, तो हमारी आंत्र में जिस प्रकार का भोजन है, चाहे वो तरल रूप में है, चाहे वो पूर्ण रूप से पचित रूप में है, चाहे वो अर्धपचित रूप में हमारा भोजन है जो आंत्र में, उसको भोजन के रूप में ग्रहण करता है। तो उसको ये सक करेगा, खींचेगा, किसकी तरह खींचेगा, एक सक्शन पंप की तरह। इसकी जो फेरिंग्स है वो सक्शन पंप की तरह कार्य करती है, ठीक है। और वो अधिकांश जो भोजन का अधिकांश भाग पूर्णतः पचित होता है, शेष अर्धपचित भाग का पाचन जो है वो पाचन आंत्र में हो जाता है। तो इसका मतलब किसमें हुआ, एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन। बाकी तो हमारा पचा पचा है भोजन ये एब्जॉर्ब कर रहा है। फेरेंजियल ग्लैंड्स जो हैं ये और इंटेस्टाइन में जो शुरू का भाग है उसके जो कुछ सेल्स हैं वो पाचक रस स्रावित करती हैं, जिसमें protease, lipase, amylase enzyme present होता है, जो प्रोटीन, लिपिड और कार्बोहाइड्रेट का पाचन करते हैं। पचे हुए भोजन का अवशोषण किसके द्वारा? पचे हुए भोजन का अवशोषण आंतरीय कोशिकाएं, जो अंदर की तरफ सीलिया बताए थे ना, वो सीलिया जो है वो उनका क्या कर लेते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। एब्जॉर्ब करने के बाद में वो अवशोषित भोजन को कूट गुह्य तरल, कूट गुह्य तरल यानी स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड में विसरित कर देते हैं। इसमें स्यूडोसिलोम पाई जाती है, वास्तविक सिलोम तो होती नहीं है, तो स्यूडोसिलोमिक फ्लूइड में उसको जो है विसरित कर दिया जाता है, जहाँ से ये शरीर के विभिन्न भागों में पहुँचा दिया जाता है। आवश्यकता से अधिक अगर भोजन है तो वो ग्लाइकोजन और वसा के रूप में संचित कर लिया जाता है, ग्लाइकोजन और वसा के रूप में संचित कर लिया जाता है। और कुछ अर्धपचित भोजन के कण यदि इसमें आते हैं तो उनको फैगोसाइटोसिस प्रक्रिया के द्वारा भी पाचन किया जाता है, यानी उनका अंतःकोशिकीय पाचन भी होता है। शेष जो बचा हुआ अपचित भोजन है वो कहाँ चला जाता है? मलाशय में, और मलाशय से समय समय पर उसको शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। इस तरह से बहुत ही सिंपल है इसका digestive system. इसमें हम एक डायग्राम ये बना लें और उसके बाद में हम जो है इसके माउथ का, फेरिंग्स का, माउथ का, फेरिंग्स का, इंटेस्टाइन का इंटरनल स्ट्रक्चर भी बनाएं। ये माउथ का हो गया, ठीक है। उसके बाद में ये फेरिंग्स वाला भाग है, टीएस ऑफ फेरिंग्स, और ये है डीएस ऑफ इंटेस्टाइन, और ये इसका छोटा पार्ट। तो ये डायग्राम बनाते हुए हम इसके digestive system को बहुत ही इजीली एक्सप्लेन कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा। Thank you.